Hello friends, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे रेस्टोरेंट स्टाइल शिमला मिर्च की सब्जी। सबसे पहले हम ग्रेवी का मसाला तैयार करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर ली है पाँच सूखी लाल मिर्च, एक टीस्पून जीरा, एक टेबलस्पून धनिया। इसी के साथ हमने लिया है सूखा नारियल। तो सूखे नारियल के इस साइज़ के हमने पाँच पीस लिए हैं और लिए हैं हमने एक टेबलस्पून काजू, दो टेबलस्पून सफ़ेद तिल, दस से बारह काली मिर्च, एक दालचीनी का टुकड़ा और दो हमने छोटी इलायची ली है। इन सारे इंग्रेडिएंट को हम पैन में ऐड करके दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे। हमने इसे दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर कुछ देर तक ठंडा करने के बाद मिक्सी जार में ग्राइंड कर लेंगे। सब्जी बनाने के लिए हमने एक पैन में चार टेबलस्पून तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें हम ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून राई, इसी के साथ ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून जीरा और ऐड करेंगे एक तेज पत्ता। राई को तेल में कुछ देर तक चटकने देंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज। इसी के साथ ऐड करेंगे दो बारीक कटी हुई छोटी हरी मिर्च और हाई फ्लेम पर कुछ देर तक प्याज को तेल में फ्राई कर लेंगे। हाई फ्लेम पर हमने प्याज को सॉफ्ट होने तक तेल में अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसी के साथ हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। सूखे मसालों में हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून नमक और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसालों को हमने प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन मीडियम साइज़ के टमाटर का पेस्ट। मिक्स कर लेंगे और इन मसालों को लो फ्लेम पर कुछ देर तक पकने देंगे।
ये देखिए, हमने लो फ्लेम पर इन मसालों को 10 मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे सारे सूखे मसाले जिनको हमने रोस्ट करके मिक्सी जार में ग्राइंड कर लिया था। अब हमारी सब्जी को बढ़िया सा कलर देने के लिए हम इसमें एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। देखिए, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर यहाँ पर बिल्कुल ऑप्शनल है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे शिमला मिर्च। तो हमने यहाँ पर 500 ग्राम शिमला मिर्च ली है। इसके बीज निकाल कर हमने इस तरह से कट कर लिया है। मसालों के साथ शिमला मिर्च को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी। चला लेंगे इसे एक बार। इसे ढककर लो फ्लेम पर कुछ देर तक पकाएंगे और बीच-बीच में हम इसे एक से दो बार चेक भी कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसमें शिमला मिर्च और पानी ऐड करने के बाद लो फ्लेम पर ढककर 15 मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है। इसे एक बार चेक कर लेंगे। इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसके जायके को और बढ़ाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून भुनी हुई कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, आप इसमें गार्निशिंग के लिए बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसे डिश आउट करेंगे। तो लीजिए, खाने के लिए तैयार है लजीज और मसालेदार रेस्टोरेंट स्टाइल शिमला मिर्च की सब्जी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें।